कैसे हैं मेरे प्यारे बच्चों, मैं हूं अभिनव तुषांशु पांडे और आज हम सब बात कर रहे हैं परीक्षा की तैयारी की। This is the nail in the final nail in the coffin. मतलब हम कक्षा बारहवीं की तैयारी कर रहे थे, हम लोगों ने एक प्रश्न पत्र उठाया हुआ है और उस प्रश्न पत्र के आधार पर जो है हम ये देखने की कोशिश कर रहे हैं कि हमारे उत्तर किस प्रकार से हों कि हमें अधिकतम अंक मिल सकें। इसी सिलसिले, इसी सिलसिले में हम लोगों ने एक अंक के प्रश्न, दो अंक के प्रश्न और तीन अंकों के प्रश्नीय प्रश्नों की जो है पूरी सीरीज पूरी कर ली है और अब हम बढ़ रहे हैं आगे। अगर आप हमारे जो है सारे वीडियोस एक साथ देखना चाहते हैं या फिर जो है आपको एडिशनल कंटेंट चाहिए, जैसे कि इस important question, sample question paper, mind map और शॉर्ट नोट्स, तो इन सारी चीज़ों के लिए आपके पास में आपका अपना प्लेटफॉर्म है अभीप्सा। आप यूट्यूब में जा, प्ले स्टोर में जाकर इसको डाउनलोड कर सकते हैं। तो आइए आगे की बात करेंगे। हम प्रादर्श प्रश्न पत्र की बात कर रहे हैं। हमारा उद्देश्य क्या है? हमारा उद्देश्य है अभी प्रश्नों के उत्तर सीखना नहीं, अभी हमारा उद्देश्य है, अभी हमारा उद्देश्य है प्रश्नों के उत्तर लिखने के तरीकों पर विचार करना। तो आइए देखते हैं। हमारा प्रादर्श प्रश्न पत्र एक चल रहा था और अब जो है हम खंड डी में यानी कि सेक्शन डी में खंड द में पहुंच गए हैं। यहाँ पर आपको चार अंक मिलने वाले हैं, एक ही मतलब प्रश्न है चार अंक का और इसमें आपको दो ऑप्शन मिलेंगे। तो चलिए फिर देखते हैं। यहाँ पर जो है ये एक कहानी है, शिक्षक ने एक बल्ब तथा एक सरल कुंडलीय प्रेरक एक कुंजी सहित चित्रानुसार। अब आपको जो है यहाँ पर चित्र दिया गया होगा आपके प्रश्न पत्र में और उसके बाद में एक एसी स्रोत जो स्रोत से जोड़कर उसको बंद कर दिया और कुछ समय पश्चात विद्यार्थी को लोहे के छड़ से प्रेरक कुंडली के अंदर प्रविष्ट कराने के लिए कहा। अब आपसे प्रश्न पूछा जा रहा है। देखिए यहाँ पर चार अंक मिलने वाले हैं, दो ही प्रश्न हैं। इसका मतलब यह है कि आपको इस प्रश्न में एक अंक, दो अंक और नीचे वाले प्रश्न में भी दो अंक मिलने वाले हैं। सबसे पहले ये देखिए कि शिक्षक ने विद्यार्थी में किन मूल्यों को विकसित करने का प्रयास किया। आप देख रहे हैं कि प्रैक्टिकल तरीके से जो है उसको सिखाने का प्रयास किया गया है। तो आप यहाँ पर बोल सकते हैं कि शिक्षक ने विद्यार्थियों की उत्सुकता को बढ़ाकर और उनसे जो है प्रायोगिक ज्ञान को बढ़ाकर जो है उनको चीज़ों को सिखाने का प्रयास किया। मतलब अवलोकन क्षमता, प्रायोगिक ज्ञान, उत्सुकता, ये सारी चीज़ें आप यहाँ पर बता सकते हैं। ये है आपका गिफ्ट और ये आपको जो है आपका छत्तीसगढ़ बोर्ड जो है एज अ गिफ्ट दो अंक देता है। तो यहाँ पर तो आपको दो अंक मिलने चाहिए।
अब अगला प्रश्न है, छड़ को प्रविष्ट कराते समय बल की चमक किस प्रकार परिवर्तित होगी, कारण सहित वो स्पष्ट कीजिए। ये आपका जो है सब्जेक्ट से जुड़ा हुआ प्रश्न है। अब चार अंक वाले प्रश्नों के लिए हमारे पास में कौन-कौन से जो है दो चैप्टर्स हैं। चार अंक के प्रश्नों के लिए हमारे पास में इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन है, ठीक है। तो यहाँ पर जो है आप और एसी है, तो यहाँ पर जो है उनसे जुड़े हुए कंसेप्ट से जो है आपको दो अंक और मिल जाएंगे। वैसे यहाँ पर जो है आप क्या बोलते हैं कि यहाँ पर जो है जब जैसे ही किसी कुंडली से जुड़े हुए जो है चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन होता है तो उसके कारण जो है विपरीत दिशा में विद्युत धारा उत्पन्न होती है। यहाँ पर आप फ्लक्स को परिवर्तित करने का प्रयास करेंगे तो चमक बढ़ेगी या घटेगी, ठीक है। तो ये चीज़ हम लोगों ने देखा और इस प्रश्न का उत्तर देने के लिए जो है आपको यहाँ पर कंसेप्ट और यहाँ पर जो है एक जनरल अवेयरनेस यानी कि एक सामान्य बोध की आवश्यकता पड़ेगी। इसी प्रकार से हम अगला प्रश्न देखते हैं। शिक्षक ने कुल छात्र, कुछ, कुछ छात्रों को लेकर हवाई अड्डे गए और हवाई अड्डे पर सुरक्षा कारणों से प्रत्येक व्यक्ति को धातु के संसूचक द्वारा पथ से गुजारा जाता है। कुछ छात्रों के पास में धातु से बनी वस्तु भी थी जिसके कारण धातु संसूचक से ध्वनि निकलने लगी। इस स्थिति में निम्न प्रश्नों का उत्तर दीजिए। देखिए दूसरा वाला प्रश्न क्या बोलता है, शिक्षक में किन किन मूल्यों को विकसित करने का प्रयास कर रहे हैं। तो फिर से आप जो है प्रैक्टिकल चीज़ें दिखा रहे हैं, आप जो है उनके नॉलेज को जो है आपके सामान्य जीवन से जोड़ने का प्रयास कर रहे हैं और जो है शिक्षकों की उत्सुकता को जो है बढ़ाने का प्रयास कर रहे हैं। ये सारी चीज़ें जो है आप मूल्यों में लिखेंगे। फिर से आपको दो, दो नंबर मिल गए। अब धातु संसूचक के कार्य करने का सिद्धांत क्या होता है, इसके बारे में आप क्या बताएंगे। तो धातु संसूचक कैसे मतलब वहाँ पर जो है जैसे ही आप किसी धातु को लेकर जो है किसी चुंबकीय क्षेत्र में जाते हैं तो वहाँ पर धातु के अंदर जो है चुंबकीय क्षेत्र या चुंबकीय फ्लक्स के मान में जो है परिवर्तन होने लगता है और इस परिवर्तन को जो है डिटेक्ट किया जा सकता है। तो जब आप इस प्रकार के चार अंक वाले प्रश्न देखेंगे तो उन प्रश्नों के जवाब में आप सबसे पहले तैयारी देखें कि आप मूल्य आधारित प्रश्नों के उत्तर तो बिल्कुल सही सही दे पाएँ। और सिर्फ दो चैप्टर से जो है चार अंक वाले प्रश्न पूछे जा सकते हैं, तो इसलिए उन दो चैप्टर से जुड़े हुए जो है अपने जीवन के सामान्य सवालों पर जो है विचार करना भी हमारे लिए महत्वपूर्ण है। अब हम बढ़ेंगे पांच अंकों वाले प्रश्नों की ओर। यहाँ पर सेक्शन ई कुल मिला के तीन प्रश्न हैं और तीन प्रश्नों में पाँच पाँच अंक मतलब पंद्रह अंक यहाँ पर देने की तैयारी आपको की जा चुकी है। इन प्रश्नों के लिए जो है हम, हमको क्या करना पड़ेगा, पांच अंक मिलने वाले हैं तो पांच अंकों का वितरण किस प्रकार से होता है, चलिए प्रश्न देखते हैं और देखेंगे। एक समान आवेशित अनंत समतल चादर के कारण विद्युत क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात कीजिए और चादर में तीव्रता तल से बाहर की ओर है तो पृष्ठ घनत्व का मान ज्ञात कीजिए, धनात्मक होगा या ऋणात्मक होगा। अब जो है जब आपके पास में ऐसी स्थिति आती है कि आप एक अनंत चादर लेकर कर रहे हैं, ये इकलौता प्रश्न नहीं है, हमको इससे जुड़े हुए मतलब इसी प्रकार के बहुत सारे अलग-अलग विषयों पर हम लोगों ने अलग-अलग प्रश्नों की चर्चा की हुई है। सबसे पहले आप देखें कि आपको पांच अंक मिलेंगे कहाँ पर।
सबसे पहला अंक आपको मिलेगा चित्र पे, रेखा चित्र या डायग्राम जो बोलते हैं हम लोग। तो इस चित्र में अगर आप नामांकित रखते हैं, नामांकित चित्र रखते हैं, तो फिर जो है आपको यहाँ पर एक अंक मिलेगा। फिर दूसरी बात क्या है कि जब आप जो है कुछ चीज़ें अज्यूम कर रहे हैं, मान रहे हैं, तो जब आप माना की लिखते हैं और वहाँ पर जो है माना, माना की, अब इस क्षेत्र में जो है आप क्या बोलेंगे कि माना कि चादर का क्षेत्रफल अनंत है, तो एरिया को अनंत कर देंगे। उसके बाद बोलेंगे कि माना कि चादर पे क्यू आवेश दिया गया है, तो आप जो है बताएंगे आवेश है, ठीक है। उसके बाद में आप लोगों ने कहा कि घनत्व, तो अब घनत्व, आवेश घनत्व क्या होता है, क्षेत्रफल में जो है आवेश घनत्व जो वो सिग्मा से प्रदर्शित करते हैं, और ये होता है क्यू बटा ए, और ये और क्या होता है, ये और होता है डी क्यू बटा डी ए। तो इस प्रकार से जो है जब आप हर एक चीज़ जो है यहाँ पर अलग मतलब साफ और स्पष्ट तौर पर जो है बताते जाते हैं। फिर अगली चीज़ क्या है कि यदि इसमें जो है धनात्मक आवेश लिया जाएगा तो चुंबकीय विद्युत बल रेखाएं जो है इसके बाहर निकल रही होंगी, लेकिन अगर यहाँ पर ऋणात्मक आवेश ले लेते हैं तो यहाँ पर जो है विद्युत बल रेखाएं अंदर की ओर आ रही होंगी। मतलब जब भी आप जो है कुछ मान रहे हैं तो उसके मानने के लिए जो है आप एक कंप्लीट इन्फॉर्मेशन जब यहाँ पर देते हैं तो आपके शिक्षक को उसके आगे के डेरिवेशन को देखने में बड़ी आसानी होती है। अब क्या आपको ये डेरिवेशन पहले से आता है? यदि आता है तो फिर जो है हमको तीसरा जो बिंदु लिख देना चाहिए वो ये है कि हमको सिद्ध क्या करना है। अब सिद्ध, सिद्ध करना है, क्या करना है, विद्युत क्षेत्र की तीव्रता E बराबर E बराबर सिग्मा बटा एप्स दो एप्सिलॉन not, ये जो है सिद्ध करना है। यदि आप पहले से बता देंगे कि जो सिद्ध करना है वो आपको पता है तो जो है आपसे जो है आपका जांचकर्ता जो है वो प्रभावित होता है। इसके बाद में जो दो अंक मिलने वाले हैं वो इसमें जो जितनी भी गणितीय अवधारणाएं हैं, आप जिन जिन जो है सिद्धांतों को लेकर जो है, अब भाई गाउस का प्रमेय यहाँ पर उपयोग करेंगे, आप एक गाउसीय मतलब पृष्ठ को जो है यहाँ पर एक गाउसीय पृष्ठ की कल्पना करेंगे तो आप जो है फिर जो है यहाँ पर और क्या लिख सकते हैं, यहाँ पर जो है गाउस का प्रमेय लिख सकते हैं, गाउस का प्रमेय, प्रमेय तथा, तथा चुंबकीय विद्युत फ्लक्स की अवधारणा। अब जब आप इतनी सारी जानकारियां अलग-अलग बिल्कुल जो है सटीक तरीके से पॉइंट वाइज देते जा रहे हैं, तब आपका एग्जामिनर जो है आपको पाँच में पाँच अंक देने से नहीं रोक पाएगा खुद को। तो इसी प्रकार से जब अगला प्रश्न देखते हैं, किसी विद्युत द्विध्रुव के कारण अक्षीय स्थिति में विद्युत विभव की गणना कीजिए। अब सबसे पहले जो है अब आप यहाँ पर क्या करने वाले हैं कि भैया विद्युत द्विध्रुव को परिभाषित कर देंगे कि जो है समान आवेश किंतु विपरीत चिन्ह वाले जो है आवेशों को एक बहुत ही अल्प दूरी टू एल पर जो है यदि रखा जाए तो जो है हम उसे विद्युत द्विध्रुव कहते हैं। उसके बाद में जो है अब द्विध्रुव आघूर्ण के बारे में बताएंगे कि द्विध्रुव आघूर्ण टू क्यू एल होता है और यहाँ पर जो है इसका जो है मात्रक भी लिख सकते हैं आप। इसके बाद में जो है आप इसकी अक्षीय और निरक्षीय स्थिति के बारे में जो है बताएंगे कि यदि आप जो है इन दोनों को मिलाने वाली रेखा में कहीं किसी बिंदु पर जो है विद्युत द्विध्रुव के कारण जो है विद्युत क्षेत्र की गणना करते हैं तो इसे अक्षीय स्थिति कहते हैं। और यदि जो है उसके लंबवत जो है हम किसी दूसरे बिंदु Q पर जो है गणना करते हैं तो उसे निरक्षीय स्थिति कहते हैं। इसके बाद में हम जो है विद्युत क्षेत्र की तीव्रता निकालने के लिए जो जो चीज़ें मानते हैं कि मान लेते हैं कि जो है इसका केंद्र जो है वो बिंदु O है और यहाँ से दूरी R है। अब उसके बाद में जो है इस जगह में ये दूरी, क्योंकि यहाँ पर ये वाली दूरी L है और दूसरी वाली दूरी भी L है, तो हम क्या करेंगे, ये वाली दूरी हो जाएगी R ऋण L और ये वाली दूरी हो जाएगी R धन L। तो आपने जितनी भी चीज़ें मानी उसे जब आप बहुत अच्छे डायग्राम से बता रहे हैं, आपको एक नंबर यहाँ मिला द्विध्रुव विद्युत द्विध्रुव की जो है परिभाषा लिखने पर। यहाँ पर जो है आपको संभावनाएं बढ़ती हैं कि यहाँ पर अंक दे दिए जाएं, विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण क्या होता है। फिर आपने चित्र सही ढंग से बनाया, आपको तीसरा अंक मिल जाता है। और इसके बाद में दो अंक जो है इसके आगे की गणितीय अवधारणाएं या जो जो भी आप जो है ऑपरेशंस करेंगे उसके हिसाब से जो है आपको दो अंक मिलेगा। अब यहाँ पर प्रश्न क्या पूछ रहा है, देखिए, यदि द्विध्रुव को नब्बे अंश से <coughs> घुमा दिया जाए तो विद्युत विभव का मान कितना होगा। <coughs> हमको यहाँ पर क्या पता है कि अक्षीय स्थिति में जो है द्विध्रुव विद्युत विभव का विद्युत विद्युत क्षेत्र का मान जो है वो क्या होता है, ये होता है टू पी टू पी बता आर की घात तीन होता है। जबकि जो है अगर हम जो है इस क्षेत्र में देखें तो यहाँ पर विद्युत क्षेत्र का मान होता है पी बटा आर की घात तीन। अब हमको पता है कि जो है यदि नब्बे अंश से घुमा दिया जाए तो या तो वो दुगुना हो जाएगा या तो वो आधा हो जाएगा। प्रारंभिक स्थिति में जो है हमको अक्षीय स्थिति में गणना करनी है तो मतलब निरक्षीय स्थिति में यहाँ पर जो है वो आधा हो जाएगा। तो अब बचा हुआ जो दो अंक है उसमें ये दोनों जो है सूत्र लिखने के बाद में जब हम लोगों ने इसकी तुलना कर दी तब हमको जो है आखिरी के दो अंक भी मिल गए। तो मेरा कहने का मतलब ये है कि आप हमेशा ये ध्यान रखें कि जिस व्यक्ति ने आपकी कॉपी उठा रखी है उनके पास में आज पूरे दिन में पचास से ऊपर कॉपियां थीं, वह जो है आपकी कॉपी में बेमतलब लंबे लंबे उत्तर देखना नहीं चाहते, वह पॉइंट वाइज जो है एकदम सटीक उत्तर देखने में ही इंटरेस्टेड हैं, क्योंकि ऐसा करने से उनको पता चलता है कि आपको चीज़ें पता हैं और इसके साथ साथ उनको ज़्यादा पढ़ने की ज़रूरत नहीं पड़ती। तो आप पाँच अंकों वाले प्रश्नों के समय में उत्तर देते समय में अपने मन की भावनाओं पर काबू रखें और कोशिश करें कि आप जितना ज़्यादा हो सके उतना सटीकता से आंसर दे सकें।
अब आप उनको जो है जब बताते चलेंगे अपनी उत्तर पुस्तिका में कि सर मेरे को यहाँ पर एक नंबर दे दीजिए, यहाँ पर दूसरा नंबर दे दीजिए, यहाँ पर तीसरा नंबर दे दीजिए, तो वो आपके बताए हुए निर्देशों के अनुसार जो है आपको नंबर देते चलेंगे। ये कैसे बताया जाता है? ये इसी तरीके से बताया जाता है कि आप अपने उत्तर को जो है लिखना शुरू करने से पहले उसके पांच अंक उनसे कहाँ कहाँ मांगने वाले हैं इसका जो है प्लान करें और उसके बाद में उसको छोटे से छोटा और कम से कम शब्दों में लिखने का प्रयास करें। इससे जो है आपके जांचकर्ता को बहुत ही राहत मिलती है। अब अगला प्रश्न देखिए, जब कोई इलेक्ट्रॉन नाभिक के चारों ओर चुंबकीय द्विध्रुव के रूप में परिभ्रमण कर रहा है तो उसके कारण चुंबकीय द्विध्रुव का आघूर्ण ज्ञात कीजिए। हमको जो है यहाँ पर यहाँ पर जो है बोर मैग्नेटॉन का भी जो है कॉन्सेप्ट आता है दिमाग में कि अगर जो है हम यहाँ पर म्यू बराबर और यहाँ क्या है एन एच एन एच बटा टू पाई, एन एच बटा फोर पाई, एन एच बटा फोर पाई, ये जो है हाँ ये एक कंडीशन बन जाती है। इसके अलावा जो है आप एक इलेक्ट्रॉन रख रहे हैं, उसके चारों मतलब एक नाभिक रख रहे हैं, उसके चारों ओर इलेक्ट्रॉन को घुमा रहे हैं और उसके बाद में यहाँ पे बायोसेवर्ट्स का नियम लगाएंगे और यहाँ पर दक्षिणी ध्रुव और ऊपर उत्तरी ध्रुव की कल्पना करेंगे। फिर आपके आप जो है इससे जुड़े हुए जो है आ, सारे के सारे आप इलेक्ट्रॉन का आवेश बताएंगे, आप जो है नाभिक के ऊपर जो है जो उसकी त्रिज्यीय दूरी है उसके लिए कंडीशन बताएंगे और उसके बाद में जो है आप उसकी दिशा भी बताएंगे। इस प्रकार से आपने चित्र बनाया, बोर मैग्नेटॉन की बात की, उसकी जो है कंडीशंस के बारे में जो है बातें की, आपने जो है इसके आगे की गणनाएं की और उसके बाद में आपने चुंबकीय द्विध्रुव आघूर्ण की गणना करके जो है फाइनल उत्तर दिया। तो यहाँ पर आपको कितने नंबर मिलने वाले हैं इसकी जिम्मेदारी आपकी है और ये आपके उत्तर लिखने के तरीके पर निर्भर करता है। तो मेरा कहना यही है कि आपके पास में कुछ गिने चुने ही चैप्टर्स हैं, कुछ गिने चुने ही टॉपिक्स हैं जिनसे आपको पाँच अंकों की उम्मीद की जानी है और उन पाँच अंकों के लिए जो है आप स्वयं ही अपने जो है जांचकर्ता से अंकों का या नंबर्स का जो है डिमांड करने वाले हैं। आप जिस तरीके से उत्तर लिखेंगे उसी तरीके से वो आपको अंक देते जाएंगे। अपने उत्तर को इस प्रकार से व्यवस्थित रखें कि आपको पांच अलग-अलग जगहें पांच नंबर मांगने का मौका मिल सके और जिससे जो है आपका उत्तर प्रभावी रूप से जो है उनके लिए अच्छा हो। ठीक है, यहाँ देखिए, किसी धारावाही वृत्ताकार कुंडली के अक्ष पर स्थित किसी बिंदु पर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता की गणना कर दूरी के साथ में हम लोगों ने देखा था कि भाई ये ये जो धारावाही चालक है जो कुंडली के रूप में है और यहाँ पर जो है हम किसी बिंदु P पर जो है चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता निकालने के लिए जो है डेरिवेशन कर चुके हैं। यदि आप लोगों ने हमारे ही चैनल पर मेरा ये वीडियो नहीं देखा है जहाँ पर मैंने इस चीज़ों को एक्सप्लेन किया है तो आपको जो है एक बार जो है ज़रूर देखना चाहिए। पी वाई क्यू के नाम से सीरीज़ चल रही है, उसमें जो है ये सारी चीज़ों का भरपूर उल्लेख है। आपका पूरा सिलेबस यहाँ पर कंप्लीट किया गया है। मैं बस अब आपको उत्तर लिखने का तरीका और उससे कैसे अंक अर्जित करें यही समझा रहा हूँ।
अगला प्रश्न देखिए, दो उत्तल लेंसों की फोकस दूरियाँ क्रमशः ये क्रमशः पाँच सेंटीमीटर और पंद्रह सेंटीमीटर है। खगोलीय दूरदर्शी बनाना है और यहाँ पर जो है नेत्रिका के रूप में किसे चुनेंगे ये पूछा जा रहा है। उनके चुनकर दूरदर्शी के सम्मुख रखी वस्तु का स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी पर प्रतिबिंब निर्माण कर किरण। अब यहाँ पर जो है हम लोग क्या करते हैं, यहाँ पर जो है हम लोग सबसे पहले खगोलीय दूरदर्शी के लिए जो है किरण आरेख बना देते हैं। किरण आरेख जब खगोलीय दूरदर्शी के लिए आप बना देंगे तो उनको ये पता चल जाएगा कि कम से कम आपको इसके बारे में पता है। आपने किरण आरेख बनाया, आपने अलग-अलग तरीके से जो है उनसे जो है अंकों के अंकों का डिमांड किया और उसके बाद में जो है निकट दृष्टि की दूरी है, इसलिए जो है अब आप क्या करेंगे, यहाँ पर जो है आपका प्रतिबिंब बनेगा। इस प्रतिबिंब से ये एक सीधी रेखा, ये दूसरी सीधी रेखा और यहाँ से आने वाले ये इस तरीके से जो है आपको जो है किरण आरेख बन गया। अब किरण आरेख बनाने के बाद में जो है आप यहाँ पर इसके मैग्निफिकेशन के लिए जो है बनाएंगे कि भैया यहाँ से जो है आप एक कोण यहाँ लेते हैं, ये हो जाता है बीटा, दूसरा कोण यहाँ लेते हैं और ये हो जाता है अल्फा। इसके बारे में भी हम लोगों ने डिटेल से चर्चा की हुई है। जब आप किरण आरेख बना लेते हैं तो आपको लगभग दो अंक मिल जाते हैं। नामांकन बहुत ज़रूरी है, तो यहाँ पर जो है एल ओ, यहाँ पर जो है एल ई और उसके बाद में जो है यहाँ पर बी ए, यहाँ पर हो जाएगा बी डैश ए डैश, उसके बाद में यहाँ हो जाएगा A double dash B double dash A one. इस तरीके से आप सारा नामांकन करेंगे और इन नामांकन के बाद में दूरियां बताएंगे कि ये फोकस दूरी है एफ ओ, ठीक है, ये फोकस दूरी है एफ ई, ठीक है। और इस प्रकार से जो है जब आप पूरी दूरियों के बारे में बात कर लेते हैं एक नामांकित चित्र, अब यहाँ इस उत्तर में जो है ये नामांकित चित्र ही अकेले आपको कम से कम दो अंक देने में सक्षम है। इसके बाद में जो है जब आप बाकी प्रश्न के बाकी हिस्सों के बारे में जो है बात करेंगे कि जो है यहाँ पर सम्मुख की वस्तु पर स्पष्ट दूरी की न्यूनतम प्रतिबिंब का निर्माण किरण आरेख खींचकर आवर्धन क्षमता का व्यंजक निकालिए, तो आप किरण आरेख में जो है ऑलरेडी कितना नंबर पा चुके हैं, दो नंबर पा चुके हैं। आवर्धन क्षमता के बारे में जो है जब आप व्यंजक निकालेंगे तब आप एक आपको दो नंबर और मिल जाएगा। और किसे नेत्रिका के रूप में चुनेंगे इस बात का उत्तर देने से आपको एक अंक और मिल जाएगा। इस प्रकार से सारे प्रश्नों पर आप गहराई से विचार करें और फिर उत्तर दें। आखिरी प्रश्न जो है हमारे पास में क्या है कि चार स्वतंत्र तरंगों के समीकरण हैं और इन तरंगों के बाद में मध्य व्यतिकरण की संभावना। तो आप जो है व्यतिकरण के बारे में आप क्या बताएंगे कि भाई व्यतिकरण के लिए जो है हमको किस प्रकार की किरणों की आवश्यकता होती है, व्यतिकरण होता क्या है, उसके लिए जो है आवश्यक शर्तें क्या है और उसमें से कौन सी वाली जो है कि दो किरणें जो है आवश्यक शर्तों को पूरा कर रही हैं, और इस प्रकार से जो है आपको पूरे अंक मिलते हैं।
तो आप जो है बहुत गहराई से इन चीज़ों को सोचते रहें। अभी जब तक आपका की परीक्षाएं हो नहीं जाती तब तक मैं आपसे लगातार कुछ ना कुछ बातें शेयर करता रहूँगा। जुड़े रहें हमारे साथ में और मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद।